Hello Everyone, Aaj की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Lactonic Granules के बारे में, जो कि इस ग्रेन्यूल्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा महिलाओं से जुड़ी समस्याओं में इस्तेमाल किया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Lactonic Granules के बारे में, इसमें बेनिफिट क्या है इस्तेमाल करने से, इसमें जो कॉम्बिनेशन है उन सभी कॉम्बिनेशनों में कौन कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं, क्या डोज है, क्या साइड इफेक्ट है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Lactonic Granules, जो कि आपको यह इलायची फ्लेवर में अवेलेबल हो जाता है। 200 ग्राम की पैकिंग होती है, 280 से 250 रुपये की प्राइस में अवेलेबल हो जाता है और इसका प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है। एलएमबी कंपनी की बनाई हुई यह मेडिसिन है। अब बात करते हैं Lactonic Granules में क्या क्या कॉम्बिनेशन है, तो इसमें आपको काफ़ी अच्छे अच्छे आयुर्वेदिक औषधि मिल जाती हैं, जैसे कि शतावरी, सोवा, कसिर, यष्टि मधु, सफ़ेद जीरा, पंचतृणामूल जैसे काफ़ी अच्छे अच्छे आयुर्वेदिक औषधियों से मिलकर के इस कॉम्बिनेशन को बनाया गया है, जो कि जो कि डिलीवरी के बाद जो भी Breastfeeding Mother's होती हैं, दूध का सही से न बन पाने की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि इन सभी कॉम्बिनेशनों में काफ़ी अच्छे अच्छे प्रॉपर्टी पाई जाती हैं, जैसे कि एक बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटी माइक्रोबियल जैसे काफ़ी अच्छे अच्छे प्रॉपर्टी पाई जाती हैं, जो कि मल्टीपल कंडीशनों में इस्तेमाल करने में काफ़ी कारगर होता है। जो कि अगर खास तौर पर बात करें Lactonic Granules का किसी पर्पज़ों में इस्तेमाल किया जाता है, तो इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा जो भी Breastfeeding Mother's होती हैं जिनमें दूध सही से न बन पाता है, तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा यह Harmonal Imbalancing की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं। इम्यून सिस्टम का कमज़ोर होना, किसी प्रकार का कोई भी viral flu, cold cough, fever जैसी समस्याएं बार बार होती रहती हैं, तो उन सभी कंडीशनों में होने के चांसेस को बहुत ज़्यादा कम करने में काफ़ी कारगर होता है। यह इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है। Harmonal Imbalancing की समस्या होती है तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ ही साथ यूट्रस के नॉर्मलाइज होने में सहायता करता है। इसके साथ ही साथ किसी प्रकार का अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन होता है तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं, या अल्सर की समस्या होती है तो इन सभी कंडीशनों में इन ग्रेन्यूल्स का इस्तेमाल किया जाता है। इनके यह फायदे होते हैं। इसके साथ ही साथ लीवर और स्प्लीन का इनलार्जमेंट की समस्या होती है तो उन सभी कंडीशनों में भी यह काफ़ी कारगर होता है। पर इसे बहुत ज़्यादा इस्तेमाल खास तौर पे Breastfeeding मदर के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जो कि दूध का सही से न बन पाने की समस्या होती है, तो उन सभी कंडीशनों में इस्तेमाल करते हैं। इसके साथ ही साथ इन सभी पर्पजों में भी काफ़ी कारगर होता है, इनके यह फायदे होते हैं। बात करें इस दवा का क्या डोज है, इस ग्रेन्यूल्स को किस तरीके से इस्तेमाल करना है, तो इसे दिन में दो बार इस्तेमाल किया जा सकता है। साढ़े सात ग्राम से लेकर के दस ग्राम तक गुनगुने दूध में मिला करके इसे लिया जा सकता है खाना खाने के बाद। इस तरीके से इस्तेमाल करना है। आप इस मेडिसिन का इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर फार्मेसी से जरूर कंसल्ट करें। इसके साथ ही साथ इसका डोज का कंफर्मेशन भी डॉक्टर की रेख देख में करते हैं तो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसका डोज का कंफर्मेशन डिपेंड करता है कि आपकी एज, हेल्थ की कंडीशन और आप इसे किस पर्पज़ में ले रहे हैं, उस हिसाब से भी इसका डोज डिपेंड करता है। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, अगर आपको सूट नहीं करता है तो वॉमिटिंग, सर में दर्द, त्वचा में लालीपन, भूख न लगना, पेट में दर्द होना, इस तरीके के नॉर्मल स्टेज पे आपको साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकता है, पर यह बहुत ही रेयर केस होता है। बात करें किसे नहीं लेना है, अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें, और करते हैं तो डॉक्टर की रेख देख और डॉक्टर के सलाह के बाद ही करें। तो यही था Lactonic Granules के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.